सोशल मीडिया पर lakshadweep बनाम मालदीव की बहस छिड़ी हुई है। दरअसल मोदी के lakshadweep दौरे के बाद मालदीव के दो मंत्री और एक सांसद ने पीएम मोदी और भारत के खिलाफ विवादित बयान दिया था। इसके बाद से ही सोशल मीडिया पर तीनों नेताओं के खिलाफ गुस्सा दिखने लगा। अब मालदीव की मौजूद सरकार ने इन तीनों नेताओं को सस्पेंड कर दिया है। दरअसल पीएम मोदी ने कुछ दिन पहले lakshadweep का दौरा किया था। इस दौरे की तस्वीरें पीएम मोदी ने सोशल मीडिया पर शेयर की थी। इन तस्वीरों को देखने के बाद सोशल मीडिया पर एक चर्चा ये छिड़ी थी कि लोग छुट्टी मनाने मालदीव जाने की बजाय lakshadweep जाएं। पीएम मोदी ने भी लोगों से lakshadweep घूमने जाने के लिए कहा था। इसी बीच मालदीव सरकार में मंत्री मरियम शिउना ने पीएम मोदी की तस्वीरों पर आपत्तिजनक ट्वीट किए। बाद में उन्होंने अपना ये ट्वीट डिलीट भी कर दिया। इसके अलावा lakshadweep बनाम मालदीव मुद्दे पर मोइजू सरकार के मंत्री मालशा और सांसद हसन जिहान ने भारत के खिलाफ विवादित बयान दिया। इसके बाद सोशल मीडिया पर boycott maldives ट्रेंड करने लगा। मालदीव नेताओं के बयान पर आम लोगों से लेकर सेलिब्रिटी तक ने कड़ी आलोचना की। यहां तक कि इस मामले में मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह की प्रतिक्रिया भी सामने आई। उन्होंने कहा कि मैं सोशल मीडिया पर मालदीव सरकार के मंत्रियों द्वारा भारत के खिलाफ इस्तेमाल की जा रही घृणास्पद भाषा की निंदा करता हूं। भारत हमेशा मालदीव का एक अच्छा दोस्त रहा है और हमें इस तरह की कठोर टिप्पणियों को हमारे दोनों देशों के बीच सदियों पुरानी दोस्ती पर नकारात्मक प्रभाव डालने की अनुमति नहीं देनी चाहिए। मालदीव बनाम lakshadweep को लेकर बवाल बढ़ने के बाद मालदीव की मोहम्मद मोइजू की सरकार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की lakshadweep यात्रा पर जहर उगलने वाले तीनों नेताओं को सस्पेंड कर दिया। मोहम्मद मोइजू की सरकार के ये तीनों नेता अपने ही देश में विपक्ष के निशाने पर थे। सस्पेंड होने वाले मंत्रियों में मरियम शिउना, मालशाह और हसन जिहान शामिल हैं। मंत्रियों के बयान पर मामला इतना बढ़ गया कि मालदीव की सरकार को सफाई तक देनी पड़ी। मालदीव की सरकार ने इसे लेकर एक बयान जारी किया। मालदीव सरकार ने कहा, विदेशी नेताओं और शीर्ष व्यक्तियों के खिलाफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपमानजनक टिप्पणी मालदीव सरकार के संज्ञान में है। ये विचार निजी हैं और मालदीव सरकार के नजरिए का प्रतिनिधित्व नहीं करते। सरकार का मानना है कि बोलने की आज़ादी का बर्ताव लोकतांत्रिक और जिम्मेदार तरीके से किया जाना चाहिए ताकि इससे नफरत, नकारात्मकता न बढ़े और अंतर्राष्ट्रीय साझेदारों के साथ मालदीव के रिश्ते प्रभावित न हों। साथ ही बयान में ये भी कहा गया कि सरकार के संबंधित विभाग ऐसे लोगों पर एक्शन लेने से नहीं हिचकेंगे जो इस तरह की अपमानजनक टिप्पणी करते हैं। Times now Navbharat digital की रिपोर्ट।